Well good evening my dear students, I am Rajveer Singh Rathore, your English trainer. आपका स्वागत है हमारे चैनल English Blaster में। आज हम फिर से आपके लिए noun का क्लास लेके आए हैं। आज हम noun के क्लास में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं, इसलिए पूरे वीडियो को ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। आज का हमारा टॉपिक है noun में noun एंड number. क्या है? Noun and number. चलिए देखते हैं बोर्ड पे। Noun एंड number लिखा है on the basis of number, मतलब number के आधार पर, संख्या के आधार पर। इट हैज़ टू टाइप्स। यह कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। मतलब noun को अगर संख्या के आधार पर बांटा जाए तो यह दो प्रकार के होते हैं। पहला singular number और दूसरा है हमारा plural number. बारी बारी से देखते हैं हम इनको। पहला है singular number. Singular number का मतलब होता है एक वचन, मतलब सिर्फ एक। देखेंगे इसका definition, a number that is only one in count, मतलब वैसी संख्या जो गिनती में सिर्फ एक हो उसको हम क्या कहते हैं? Singular number, है ना। The a number that is only one in count, मतलब वैसा संख्या जो गिनती में कितना हो, एक हो, उसे हम क्या कहते हैं? Singular number. जैसे देखेंगे कैट एक है, डॉग, पेन, एटीसी, ये सारे कैसे number है? Singular number. यहाँ पे एक नोट है कि अनकाउंटेबल noun को भी singular number में ही रखते हैं। जो जितने भी अनकाउंटेबल्स noun है जिसको हम गिन नहीं सकते हैं वो सारे के सारे किस में आते हैं? Singular number में आते हैं। नेक्स्ट है हमारा plural number. क्या है? Plural number. Plural number का मतलब होता है बहुवचन, मतलब एक से ज्यादा। देखेंगे इसका definition, a number that is more than one in count, वैसी संख्या जो गिनती में एक से ज्यादा हो, मोर देन वन, मतलब वैसी संख्या जो गिनती में एक से ज्यादा हो उसे हम क्या कहते हैं? Plural number. जैसे कैट्स एक से ज्यादा, कैट्स मतलब एक से ज्यादा बिल्ली, डॉग्स मतलब एक से ज्यादा कुत्ते, पेन्स मतलब एक से ज्यादा कलमे, ईटीसी। ठीक है, इस साइड देखते हैं। दूसरा नोट्स है हमारा, हमारा नोट है दूसरा ये कि कोई भी noun जन्म से singular होता है। कोई भी noun जन्म से कैसा होता है? Singular, जिसे कुछ नियमों के तहत plural बनाया जाता है। जिसे कुछ नियमों के तहत क्या बनाएंगे हम? Plural. मतलब कोई भी जो noun होता है वो पहले से क्या होता है? Singular, उसे हम कुछ नियम के तहत क्या बनाते हैं? Plural. देखेंगे इसका रूल्स एंड यूजेस अब पढ़ते हैं हम। पहला रूल है हमारा generally a singular noun, generally मतलब साधारणतः कोई singular noun जो होता है बिकम्स plural, वो plural बन जाता है बाय एडिंग एस, क्या जोड़ के? एस जोड़ के, आफ्टर इटसेल्फ। मतलब कोई भी singular noun होता है जो कि उसको plural बनाने के लिए कैसे बनाते हैं, उसमें सिर्फ एस जोड़ देते हैं तो plural बन जाता है। ज़्यादातर singular noun में हम यही करते हैं, एस जोड़े plural, एस जोड़े plural. ठीक है, तो ये हमारा पहला रूल है कि साधारणतः जो भी noun होते हैं उनमें एस जोड़ देने से वो क्या बन जाता है? Plural. एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे बैट, देखिए बैट में हम, हमने एस जोड़ दिया, क्या बन गया ये? Plural. बुक, बुक में हमने एस जोड़ दिया, ये क्या बन गया? बुक्स, ये भी plural बन गया। मैप, मैप में हमने क्या जोड़ दिया? एस, मैप्स, तो ये भी plural हो गया। कैट में हमने क्या जोड़ दिया? एस, तो ये भी हो गया plural. तो इस प्रकार से ये singular से plural बना। और हम आगे का रूल अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।